C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है पाठ 11 है जो देख कर भी नहीं देखते प्रिष्ठ संख्या 80 कभी कभी मैं अपने मित्रों की परिक्षा लेती हूँ यह पर रखने के लिए कि वह क्या देखते हैं हाल ही में मेरी एक प्रिय मित्र जंगल की सैर करने के बाद वापस लोटी मैंने उनसे पूछा आपने क्या-क्या देखा कुछ खास तो नहीं उनका जवाब था मुझे बहुत अचरज नहीं हुआ क्योंकि मैं अब इस तरह के उत्तरों की आदी हुच्ची की हूँ मेरा विश्वास है कि जिन लोगों की आखें होती हैं वे बहुत कम देखते हैं क्या यह संभव है कि भला कोई जंगल में घंटा भर घूमे और फिर भी कोई विशेश चीज न देखे मुझे जिसे कुछ भी दिखाई नहीं देता सैकडों रोचक चीजें मिलती हैं जिन्हें मैं छूकर पहचान लेती हूँ मैं भोज पत्र के पेड़ की चिकनी छाल और चीड की खुरदरी छाल को स्पर्श से पहचान लेती हूँ वसंत के दौरान मैं टहनियों में नई कलिया खोजती हूँ मुझे फूलों की पंखुडियों की मखमली सतह छूने और उनकी गुमावदार बनावट महसूस करने में अपार आनंद मिलता है प्रिष्ठ संख्या 81 इस दौरान मुझे प्रक्रती के जादू का कुछ एहसास होता है कभी जब मैं खुश नसीब होती हूँ तो टहनी पर हाथ रखते ही किसी चिडिया के मधुर स्वर कानों में गूंजने लगते हैं अपनी अंगुलियों के बीच ज़रने के पानी को बहते हुए महसूस कर मैं आनंदित हो उठती हूँ मुझे चीड की फैली पत्तियां या घास का मैदान किसी भी महंगे कालीन से अधिक प्रिय है बदलते हुए मौसम का समा मेरे जीवन में एक नया रंग और खुशियां भर जाता है कभी कभी मेरा दिल इन सब चीजों को देखने के लिए मचल उठता है अगर मुझे इन चीजों को सिर्फ छूने भर से इतनी खुशी मिलती है तो उनकी सुन्दर्ता देखकर तो मेरा मन मुगध ही हो जाएगा परंतु जिन लोगों की आँखें हैं वे सच मुझ बहुत कम देखते हैं इस दुनिया के अलग-अलग सुन्दर रंग उनकी समवेदना को नहीं छूते मनुश्य अपनी खुशमताओं की कभी कदर नहीं करता वह हमेशा उस चीज की आस लगाए रहता है जो उसके पास नहीं है यह कितने दुख की बात है कि दृष्टी के आशीरवाद को लोग एक साधारन सी चीज समझते हैं जबकी इस नियामत से जिन्दगी को खुशियों के इंद्रधनुशी रंगों से हरा भरा किया जा सकता है लेखिका हेलेन केलर प्रिष्ट संख्या 82 लेखिका के बारे में हेलेन केलर 1880 से 1968 तक अमेरीका एक ऐसा नाम है जो घोर अंधकार के बीच भी रोशनी देता है कल्पना करो कि जो ना सुन सकता हो ना देख सकता हो फिर भी वह लिखना पढ़ना और बोलना सीख ले भरपूर आशा आकांक्षा के साथ जीवन जीने लगे और उसके योगदान दुनिया के लिए यादगार बन जाएं ऐसी थी हेलेन केलर जब वे डेड़ वर्ष की थी बच्पन की एक गंभीर बिमारी की वजह से उनकी देखने और सुनने की शक्ती जाती रही लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी कॉलेज के दिनों में ही प्रकाशित अपनी आत्म कथा स्टोरी ओफ लाइफ में वे लिखती है मुझे ये तो याद नहीं कि ऐसा कैसे हुआ लेकिन ऐसा लगता था कि रात कभी खत्म क्यों नहीं होती और सुभा क्यों नहीं आती दुन्या की सभी भाशाओं में इस किताब के अनुवाद हुए हैं इसके अलावा भी उनकी दस पुस्तकें और सैकडों लेक प्रकाशित हुए हैं उन्होंने दुन्या भर में घूम घूम कर अपने जैसे लोगों के अधिकारों और विश्व शान्ती के लिए काम किया हेलन केलर भारत भी आई थी प्रिष्ठ संख्या 83 प्रश्ण अभ्यास निबंध से प्रश्ण एक जिन लोगों के पास आँखें हैं वे सचमुच बहुत कम देखते हैं हेलन केलर को ऐसा क्यों लगता था प्रश्ण दो प्रकृती का जादू किसे कहा गया है प्रश्ण तीन कुछ खास तो नहीं हेलन की मित्र ने यह जवाब किस मौके पर दिया और यह सुनकर हेलन को आश्चरिय क्यों नहीं हुआ प्रश्ण चार हेलन केलर प्रकृती की किन चीजों को छूकर और सुनकर पहचान लेती थी पाठ के आधार पर इसका उत्तर लिखो प्रश्ण पांच जबकि इस नियामत से जिंदगी को खुशियों के इंद्रधनुशी रंगों से हरा भरा किया जा सकता है तुम्हारी नजर में इसका क्या अर्थ हो सकता है निबंध से आगे एक आज तुमने अपने घर से आते हुए बारीकी से क्या-क्या देखा सुना मित्रों के साथ सामोहिक चर्चा करो 2. कान से न सुन पाने पर आसपास की दुनिया कैसी लगती होगी इस पर टिपणी लिखो और कक्षा में पढ़कर सुनाओ 3. तुम्हें किसी ऐसे व्यक्ती से मिलने का मौका मिले जिसे दिखाई न देता हो तो तुम उससे सुनकर, सूंग कर, चक कर, छूकर अनुभव की जाने वाले चीजों के संसार के विशे में क्या-क्या प्रश्न कर सकते हो लिखो 4. हम अपनी पांचों इंद्रियों में से आखों का इस्तेमाल सबसे ज्यादा करते हैं ऐसी चीजों के एहसासों की तालिका बनाओ जो तुम बाकी चार इंद्रियों से महसूस करते हो सुनकर, चक कर, सूंग कर, छूकर प्रिष्ट संख्या 84 भाशा की बात एक, पाठ में स्पर्ष से संबंधित कई शब्द आये हैं यहां ऐसे कुछ और शब्द दिये गए हैं बताओ कि किन चीजों का स्पर्ष ऐसा होता है चिकना रिक्तिस्थान मुलायम रिक्तिस्थान सख्त रिक्तिस्थान चिपचिपा रिक्तिस्थान खुर्दरा, रिक्तिस्थान, भुर्भुरा, रिक्तिस्थान दो अगर मुझे इन चीजों को छूने भर से इतने खुशी मिलती है तो उनकी सुन्दर्ता देख कर तो मेरा मन मुग्ध ही हो जाएगा इसमें दो रिखांकित शब्द हैं, खुशी तथा सुन्दर्ता यहां रिखांकित संग्याएं, प्रमशह, किसी भाव और किसी की विशेष्टा के बारे में बता रही है ऐसी संग्याएं भाव वाचक कहलाती है गुण और भाव के अलावा भाव वाचक संग्याओं का संबंध किसी की दशा और किसी कार्य से भी होता है भाव वाचक संग्या की पहचान यह है कि इस से जुड़े शब्दों को हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं देख या छू नहीं सकते यहां लिखी भाव वाचक संग्याओं को सुनो और समझो नीचे वाला ना ठीक है इन में से कुछ शब्द संग्या और कुछ क्रिया से बने है उन्हें भी पहचान कर लिखो शब्द है मिठास, बुढ़ापा, ताजगी, भूक, घबराहट, क्रोध, शान्ती, बहाव, मजदूरी, भोलापन, फुर्ती, एहसास तीन मैं अब इस तरह के उत्तरों की आदी हो चुकी हूँ इस वाक्य में रेखांकित शब्द है आदी उस बगीचे में आम, अमलतास, सेमल, आदी, तरह तरह के पेड थे इस वाक्य में रेखांकित शब्द है आदी यहां दिये गए वाक्यों में रेखांकित शब्द सुनने में मिलते जुलते हैं, पर उनके अर्थ भिन्न है यहां कुछ और शब्द दिये गए हैं, वाक्य बना कर उनका अर्थ स्पष्ट करो अवधी, अवधी, में, मैं, मेल, मैल, ओर, और, दिन, दीन, सिल, शील अनुमान और कल्पना, एक प्रिष्ट संख्या 84 पर एक तस्वीर दी गई है इस तस्वीर में तुम्हारी पहली नजर कहां जाती है चात्रो, इस तस्वीर में हमें एक सडक दिखाई दे रही है, जिस पर कुछ वाहन चल रहे हैं दो तरफ अटालिकाई हैं, जिने हम बिल्डिंग कहते हैं उनके बीच में हमें एक सडक नजर आती है वहीं हम कुछ बिजली के तारों को भी देख रहे हैं कुछ हरे भरे पेड भी नजर आ रहे हैं इस तस्वीर की व्याख्या सुनकर आपके मन में क्या-क्या विजार आते हैं प्रिष्ट संख्या 85 दो, गली में क्या-क्या चीजे हैं तीन, इस गली में हमें कौन-कौन सी आवाजें सुनाई देती होंगी सुबह के वक्त, दोपहर के वक्त, शाम के वक्त, रात के वक्त चार, अलग-अलग समय में ये गली कैसे बदलती होगी पाँच, ये तारें गली को कहां-कहां से जोडती होंगी छै, साइकिल वाला कहां से आकर कहां जा रहा होगा चुनना और पढ़ना 1. N.C.E.R.T. द्वारा निर्मित श्रव्य कारिक्रम हेलेन केलर 2. साई परांजपे द्वारा निर्देशित फीचर फिल्म त्सपर्ष पाठ समाप्त प्रिष्ठ संख्या 86 केवल पढ़ने के लिए छूना और देखना तुम जानते ही हो कि हम आसपास की दुनिया को अपनी इंद्रियों की मदद से महसूस करते हैं आखों से देखते हैं, कानों से सुनते हैं, नाक से सूंगते हैं, जीब से स्वाध लेते हैं और त्वचा से छूकर किसी चीज का अनुभव करते हैं आओ, हम प्रयोग शाला में अपनी नजर और स्पर्ष के माध्यम से कुछ प्रयोग करें और चित्र बना कर देखें, कि हम लोग अपनी आखों से कितना बारीक अवलोकन कर पाते हैं और कितना छूकर इस गति विधी के लिए आठ दस किस्म के पेड़ पौधों की पत्यों की जरूरत होगी और तीन चार साथियों की भी जितने दोस्त इस प्रयोग में शामिल होना चाहें उतने कागज के लिफाफे पास रखने होंगे जिन से आरपार दिखे हर लिफाफे में एक पत्ती डाल दो हर दोस्त को एक-एक लिफाफा दे दो हाँ, यह ध्यान रखना कि तुम्हारे दोस्त यह न देख पाएं कि उनके लिफाफे में किस तरह की पत्ती डाली जा रही है अब तुम अपने दोस्तों से यह कहो कि वे अपने अपने हाथ डाल कर पत्ती को छुएं अंदाजा लगाएं कि उनके पास किस पौधे की पत्ती है पत्ती के आकार को टटो लें और उसका चित्र बनाने का प्रयास करें इस पूरी प्रक्रिया में पत्ती को आँखों से नहीं देखना है जब बिना देखे चित्र बनाने का कार्या पूरा हो जाए तो लिफाफे से पत्ती निकाल कर सामने रखें और उसे देखकर चित्र बनाएं कौन सा चित्र ज्यादा बारीकी से बना है बिना देखे बनाया हुआ या देखकर बनाया हुआ क्या और कोई तरीका भी है जिससे पत्ती को बिना देखे पहचानने में सहयोग मिल सकता है अभी आप सुन रहे थे ये पार्ट प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत